हलो गाईज, वेलकम तो मैं चैनल सुमीताज वर्ज आज मेरे घर में है विश्रमा पुजा तो इसके लिए आज मेरा वीडियो यही शुरू होता है तो चलिए मेरे ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं और जिसी ने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और लाइक और शेयर करना मद भूलिएगा और साइब में बेल आइकन ट्रोग क्लिक करना मद भूलिएगा इससे आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट्स को तो मैं सुबे के पाज बजे उड़ गई हूँ और मैंने सारी सामगरी यहाँ पर लाके सब धोके रेडी कर ली है क्योंकि पंडित जी नौ सारे नौ बजे तक आ जाएंगे मुझे अकेली ही सारी तैयारी करनी है अभी लगभग साथ बज रहे हैं मेरी तैयारी आधी आधी हो चुकी है क्योंकि मैं अकेले काम कर रही हूँ तो मुझे थोड़ा टाइम लगेगा सारी तैयारी पूड़ी करने में तो चलिए आपको दिखाती हूँ मेरी फैक्टरी का थोड़ा नजारा यह एक मिनियल वाटर प्लांटेशन का जो है फैक्टरी है हमारे ब्रैंड का नाम है डॉक्टर वाटर आपको मार्केट भी इजीली हाफ लीटर एक लीटर और टूफिफिटी एमेल का वाटर ट्रिंकिक वाटर आपको इजीली अवेलेबल मिल जाएगा दोस्तों नौ बज चुके हैं और पंडित जी बोले थे सारे नौ बजे आएंगे वो नौ बजे ही पहुंच चुके हैं मेरी पूजा शुरू हो चुकी है तो चलिए देखते हैं पूजा की तयारी कैसी हुई है यहां दूसरी तरफ देखिए मेरे हजबेन ने सारी सबजी उठाके लेके आये हैं क्योंकि दूपेहर में प्रशाद बनेगा और जो हमारे घर के और हमारे स्टाफ है वो दूपेहर का खाना यहीं खाएंगे तो इसलिए प्रशाद बन रहा है यहां भगवान की आर्टी च शुरू हो चुकी है तो दोस्तों अभी यग्य शुरू होने वारा है माना जाता है कि यह मान्यता है कि यग्य क्या जो आहुती है वो जितनी उपर तक जाता है वही स्वभाग्य लाता है तो देखते हैं कि यग्य की आहुती कितिनी उपर तक चली है तो यग्य पूर्ण हुआ और अब हम सब आशिरवाद ले रहे हैं भगवान का और यग्य की टीका ले रहे हैं पूजा अभी संपन्न हो चुकी है अभी क्यों है हम लोग की कारी और जितने भी मशीन है उनकी पूजा करेंगे पंडी जी तो चलिए देखते हैं इस पूजा की थोड़ी सी वीडियो इतनी सारी मशीने हैं पूजा करते करते पंडी की शायदा थठी जाएंगे चलिए आगे देखते हैं प्रैक्टरी के अंदर की पूजा खतम हो चुकी है अभी जो हमारे जो कारी है जो ड्रिंकिंग वाटर के सप्लाई देते हैं उस गारियों की पूजा हो रही है अभी हम चले हैं अपने जिम में हमारी छोटी सी एक जिम है फीटन स्लिम जिम तो उसकी भी थोड़ी पूजा हो रही है अगर आप कोई भी हो जाए आना चाते हैं या आएंगे तो प्लीज हमारी छोटी सी ये जिम फेटन स्लिम जोकी गोबिंदो पुली में स्थी थे जरूर विजिट कीजिएगा ये एक यूनिसेक्स जिम है तो गाइस इसे जरूर विजिट कीजिएगा अगर आपका यहां आना हुआ तो सारी पुजा की विधी खतम हुई अभी है प्रशाद देनी की बारी तो मैं और हमारी एक जिम की मेंबर पुजा मेरे साथ हेल्प करिये प्रशाद देने में साथ में मेरी सासुमा भी है हम प्रशाद रेडी कर रहे है तो काई देखिए चावर बन रहा है और आईए इधर में यह दो दोपेया का बन रहा है तो खाना बनने के बाद मैं आपको फाइनली दिखांगे आज प्रशाद में क्या-क्या बना है तो बना है साथ, चटनी, चावल, खीर, ताल यह भाजी बन रही है और यह पनीर की सबजी तो अब ही दोपेयर के बज रहे हैं एक से देर तो अभी हमारा जो लंच टाइम है वो है प्रशाद दिना शुरू हो चुका है दोपेयर का खाना तो चलिए देखते हैं मैं प्रशाद में क्या-क्या परोस रही हूं और सब कैसे खा रहे हैं और कौन-कौन आ रहा है ये प्रशाद लेने के लिए लेट्स को ये है मेरे नंदोई जी बरे नंदोई पान्तोदा और ये है मेरी भावी रीपा ये मेरे छोटे नंदोई ये मेरे बेटा ये मेरी भावी की मा है और ये मेरे सारे स्टाफ है खाना खा रहे हैं ये तो मूँ चिपा रहा है मुझे भी बहुत भूख लगिये तो मैं भी अभी खाना खा रहे हूँ ये मेरे भावी के पिता जी और ये रहे मेरे हस्बेंड और वो रहा मेरा भांजा प्रशान्त तो रात के प्रशाद में बन रहा है खिचरी और मीच रहे क्यूंकि रात में चीम के मेंबर्स और पड़ोसी सब इन्वाइटेड है तो गाइज यह हमारी मौसी मौसी खाना बगा रही है प्रशाद बना रही अभी देखिए साथ में है और एक मौसी यह लोग फेमस है प्रशाद बनाने के लिए तो चलिए गाइज मैं आपको लेके चलती हूँ मेरे एक और स्टाफ के पास देखिए वो कैसे खाना खा रहा है हुए बहुत खाना खाता है हम उसे बोलते हैं कि तो थोड़ा कम खाया कर इसके दिमाग में कुछ नहीं है कुछ नहीं जाता है खाली सिर्फ ये खाना ही समझता है कुछ भी नहीं थे गुठ लूं में में अर्चा फट बहुत है तो चलिए देखते हैं मेरी यहां पर क्या होने वाला है और क्या हो रहा है तो प्रशाद रेडी हो चुका है और ये कंटेनर में पैकिंग के लिए जा चुका है ये मेरी ननन्द है वो पैकिंग कर रही है ये मेरी भांजी है भावी भाईया से फोन पे बात करिये और भतीजे को अपने पापा से वीडियो कॉरिंग में बात करवा रही है यहां पर देखिए महमान भी आना शुडू हो गया है अभी शाम के साथ बज रहे हैं और यहां जिम में भी कुछ मेंबर्स आए हुए हैं उनको भी परशाद दिया जा रहे और देखिए घर पे भी महमान भरे हुए हैं आज का दिन बहुत हेटिक था, सारा दिन थोड़ा भी रेस नहीं किया, लगातार महमन आहीं जा रहे हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेर एंड कॉमेंट जरूर कीजिएगा, इस देखी इतनी भीरे हम प्रशाद देते रहे के ठक गे, फ हम अभी क्या करें, अब कब खतम होगा ये प्रोग्राम, तो अभी रात के दस बज रहे हैं, घर पे कोई नहीं है, सिर्फ पापाई है, तो आज का जो प्रोग्राम है, वो खतम हो चुका है, फुजा अच्छी तरह से गुजर गया, अगली बार के लिए बेसरबडी से इंत बेजार रहेगा इस दिन का, तो गाइस हमारा प्रोग्राम ही एंड हो चुका है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते है मेरे नेक्स व्लोग में, नेक्स वीडियो में, तिल देन टेक क्यार एन बाई बाई झाल